नमस्कार, मैं हूँ प्रकाश सिंह और आप देख रहे हैं samachar city24। आज हमारे साथ मौजूद हैं जूना अखाड़ा के महामंडलेश्वर योगी यतेन्द्रानंद गिरी महाराज। उनसे जानेंगे कि आखिर क्या है आज की स्थिति, संत समाज किन भारी परिस्थितियों के बीच जूझ रहा है, खासकर अगर बात करें राम मंदिर की। सबसे पहले स्वागत है महाराज जी।
नमस्कार।
महाराज जी, अभी जो एक डिसीजन आया राम मंदिर पे, राम मंदिर का डिसीजन आने के बाद जो स्थितियाँ पैदा हुई उसको लेकर के आज समाज में तरह तरह की भ्रांतियाँ हैं। हालाँकि राम मंदिर बनने की घोषणा हो गई, सब कुछ तैयारियाँ हो गई, लेकिन उसके बाद एक डिस्टरबेंस क्रिएट हो रहा है सी ए ए के कानून को लेकर के। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा आपसे राम मंदिर पे, तो क्या है स्थिति राम मंदिर?
देखिए, एक बहुत लंबी लड़ाई, लंबा संघर्ष, लाखों लोगों के बलिदान, उसके बाद एक ये ऐतिहासिक निर्णय आया है और ये एक विचार की लड़ाई है, केवल एक मंदिर की लड़ाई नहीं है, एक विचार की लड़ाई है, एक सोच की लड़ाई है और कहीं ना कहीं सत्य की, यथार्थ की विजय हुई है। और अब बहुत शीघ्र ही मैं समझता हूँ, हो सकता है जो हम लोग संभावना कर रहे हैं कि आने वाली रामनवमी को श्री राम जन्मभूमि स्थल पर भगवान राम के दिव्य मंदिर निर्माण का शिलान्यास होगा, ऐसी हम लोग अपेक्षा कर रहे हैं। और बहुत शीघ्र ही वह भव्य दिव्य मंदिर बनकर रामलला के दर्शन के लिए तैयार होगा। और इसको लेकर कोई भी भ्रांति नहीं है। मंदिर निर्माण का पूरा मार्ग साफ हो चुका है।
महाराज जी, कैसा
हमारी केवल एक मांग है कि जिस आर्किटेक्ट सोमपुरा जी ने जो मॉडल बनाया है, जो उसका आर्किटेक्ट बनाया है और जिसको गांव-गांव श्री राम जन्मभूमि न्यास ने भेजा है और लोगों ने पूजा है, मंदिर का निर्माण उसी मॉडल के अनुसार होना चाहिए।
महाराज जी, आपने ये कहा, क्या मानते हैं कैसा होगा आराध्य भगवान राम का मंदिर? क्या कल्पना जो एक आम जनमानस की है उससे ऊपर उठ करके?
संसार का अपने में एक अद्वितीय मंदिर होगा जो उसका मॉडल बना है। अभी तक दुनिया के किसी भी मंदिर का गर्भगृह और गर्भगृह के बाहर जो मंडपम रहता है वो इतना बड़ा नहीं है जितना बड़ा अभी राम मंदिर का बनने जा रहा है। अपने आप में वो एक अद्वितीय और अलौकिक होगा और राम मंदिर के साथ साथ कहीं ना कहीं एक नए स्वर्णिम भारत का भी सृजन इसके साथ होने जा रहा है।
महाराज जी, एकदम से राम मंदिर पे फैसला आया काफ़ी लंबे समय के बाद, उसके बाद फिर सीएए कानून को लेकर के एक बड़ा विरोध पूरे देश में देखने को मिला, क्या कहेंगे इसको लेकर?
ये पूरा का पूरा जो विरोध है, ये कहीं ना कहीं प्रायोजित विरोध है और जिन लोगों को इस देश में अपनी नागरिकता को लेकर संदेह है, उनके मन में निश्चित रूप से भय है और भय होना भी चाहिए। जो इस विरोध, इसका विरोध कर रहा है कानून का, वो कहीं ना कहीं इस देश से प्यार नहीं करता है, वो इस देश की मिट्टी से जुड़ा हुआ नहीं है, वो अपने को इस देश का नागरिक नहीं मानता है। और मेरा तो सीधा सीधा कहने का अर्थ है कि वो इस देश का प्रेमी नहीं है, इसलिए वो विरोध कर रहा है। और इस जो विरोध कर रहा है, कहीं ना कहीं उसके अंदर कानून को उस पर कार्रवाई करनी चाहिए और वो शक के दायरे में आता है कि वह इस देश में का नागरिक है भी या नहीं है, या कहीं से घुसपैठिया है।
महाराज जी, ओवैसी का बयान आ जाता है, क्या माना जाए कि वो एक समुदाय विशेष के फेवर की बात कर रहे हैं या फिर देश को तोड़ने की बात?
हम तो कहते हैं कि ओवैसी जैसे लोगों की जो जुबान है उसको सदा सदा के लिए बंद करना चाहिए। जो मन में आया बक देता है। आखिर इस देश के अंदर कोई कानून नहीं है क्या? अगर इस देश का अंदर ओवैसी पर कोई कानूनन कार्रवाई नहीं हो सकती है तो कानून बेकार है। वो कुछ भी बोलने के लिए स्वतंत्र है। क्यों है? ओवैसी जैसे लोगों की जगह तो जेल के अंदर होनी चाहिए।
महाराज जी, अभी सीएए का विरोध जो देखने को मिला, उसके बाद देखने को मिला कि दिल्ली प्रदेश को भाजपा हार जाती है, क्या मानेंगे कि सीएए का विरोध इतना भारी रहा या कुछ और कारण रहा दिल्ली में?
देखिए, ये हार जीत तो राजनीतिक क्षेत्र में लगी रहती है, लेकिन मैं समझता हूँ सीए इसका कारण नहीं है। ये तो भारतीय जनता पार्टी को अपना आत्मनिरीक्षण करना चाहिए, उन्हें अपनी समीक्षा करनी चाहिए, वो क्यों हारे हैं। और चुनाव में कोई ना कोई तो हारता है, कोई ना कोई तो जीतता है। ये तो जो जीते हैं उनको खुशी होनी चाहिए, जो हारे हैं उनको अपनी समीक्षा करनी चाहिए।
लेकिन सीएए जो लगातार अभी तक इसका विरोध देखने को मिल रहा है, अब देश के गृह मंत्री कह रहे हैं कि मैं भी जाके जाके एक देश के कोने कोने में जाके इसकी इसके लिए लोगों को समझाऊँगा, बताऊँगा, तो इतना बड़ा मुद्दा बनता जा रहा है, आखिर क्या कारण?
देखिए, इस देश में एक पहले से एक सोच रही है, वामपंथी सोच रही है, और देश की आज़ादी के समय ही ये समस्या उस समय के हमारे नेताओं ने पैदा कर दी, क्योंकि भारत का जो विभाजन है ये विशुद्ध रूप से धर्म के आधार पर हुआ था और 20 प्रतिशत आबादी, मुस्लिम आबादी को हम लोगों ने 33 प्रतिशत भूभाग दिया, यानी तेरह परसेंट ज़्यादा भूभाग दिया और वह देश इस्लामिक देश हो गया। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे नेता उस समय उनको यह देश हिंदू राष्ट्र घोषित करना चाहिए था, उन्होंने ये धर्मनिरपेक्ष करा। जिन्होंने अलग देश की मांग करी, इसका मतलब उन्हें भारत से प्यार नहीं था, उन्हें हिंदुस्तान से प्यार नहीं था, इसलिए वो हिंदुस्तान से अलग होना चाहते थे।
और वही लोग, उसी में से कुछ लोग भारत में रह गए और आज वही सोच भारत में खड़ी हो गई है। उन्हें भारत से प्यार नहीं है, वो आज भी भारत में टुकड़े करना चाहते हैं, जिसको टुकड़े टुकड़े गैंग करके संबोधित किया जा रहा है। और मैं तो कहता हूँ कि अब विशुद्ध राष्ट्रवाद पर इस देश की राजनीति को खड़ा होना चाहिए, इस देश के शासक को कठोर से कठोर कार्रवाई करनी चाहिए। अभी तक कार्रवाई के ही अभाव में इनको कभी दंडित नहीं किया गया, इनको कभी कानून के दायरे में नहीं लाया गया, इसलिए और इनके मनोबल बढ़ते चले गए। अब आवश्यकता है, इसमें झुकने की आवश्यकता नहीं है बिल्कुल भी। थोड़ा सा भी अगर केंद्र सरकार दबाव डालेगी, ये सब बिलों में घुस जाएँगे और इस समस्या का सदा का समाधान इसके अलावा कुछ हो नहीं सकता। नमस्कार। भैया, रेल है हमारी।
बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरह से आपने सुना कि महामंडलेश्वर साफ तौर पे कह रहे हैं कि ये वो वक्त है जब सरकार को ठोस कदम उठाने होंगे, तभी जाकर हिंदू राष्ट्र की पहल हो सकेगी और ऐसे असामाजिक तत्व जो समाज को तोड़ने का काम कर रहे हैं वो निश्चित तौर पे अगर सरकार ने सख्त रुख अपनाया तो निश्चित ही वो बिलों में घुस सकते हैं। Samachar city24 की हर ताज़ा तरीन खबर के लिए आप हमारे साथ यूं ही जुड़े रहिए।